सरोका दिवस पार्टी के वरिष्ट नेताने की समारों की अधक्षता रेल इंजन और कंटेनर ट्रक में भीसर टककर खटना के बाद कंटेनर का चालक मौके से फराई भू माफिया दोरा सरकार्णी जमीर बेचने की बड़ी साजस पुलिस प्रसास न जुटा मामने की जाएज़ में नमस्कार मैं हूं मयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है बिहार की बड़ी खबरों का खबर भागलपूर से है जहां कुछ दिन पहले तीन घरों के घर का ताला तोड़ कर वेघर करने का मामला सामनी आया था जब इस बिशय में विपिन मंडल और दिलीप मंडल से पूछा गया तो उसने बताया कि जो भी आरूप लगाया जा रहा है वे हमें फसानी के लिए लगाया जा रहा है जबकि मैंने वे जमीन खरीदा है जिसका कागज मेरे पास है नरकटी आगंज में जाती आधारित गणना को लेकर प्रखंड के चार्ज सेंटर पर फिल्ड ट्रेनर एवं पंचात सचीवों के साथ प्रखंड चार्ज अधिकारी साव वीडियो सतीश कुमार ने एक बैठक किया इस बैठक के दोरान उपस्तित कर्वियों को वीडियो ने बताया कि गणना के दोरान वाड में 700 की आबादी अत्वा 1.500 घर एक उपगणना ब्लॉक बनेगा उन्होंने बताया कि गणना को लेकर उपगणना ब्लॉक तयार करने के लिए पंचायत सचीवों को निर्देज भी दे दिया गया है और अगामी साथ जनवरी से इस दुश्या में कार शुरू कर दिया जाएगा खबर नरकटिया गंज से है जहां ब्यापार मंडल सहयोग समीती के प्रबंध कारणी समीती के नव निर्वाचे सदसों में निर्वाची पदाधिकारी सा वीडियो सतीव शकुमार द्वारा निर्वाचन प्रमाण पत्र का वित्रण किया गया वहीं ब्यापार मंडल के अध्यक्षपद पर निर्विरोध निर्वाचे दिलीप मिश्रा को भी निर्वाची पदाधिकारी सा वीडियो ने प्रमाण पत्र देकर निर्वाचे गोशित किया वहीं जोरान आरो स्रीक कुमार ने बताया कि अध्यक्ष पद पर एक मात्र नामांकन पढ़ने की कारण चुनाओं नहीं करवाया गया खबर मधुबनी से है जहां भारती कम्यूनिस्ट पार्टी के 98 इस्थापना दिवस की अवसर पर पार्टी जिला कार्याले शहीद भवन मधुबनी में एक समारह का आयोजन किया गया बतादी स्थापना दिवस समारों की अधक्षता पार्टी के वरिष्ट नेता मोहमद सुएब ने किये और भारती कम्यूनिस्ट पार्टी के संगर सेवं आंदोलन में हुए सहीदों को श्रधांजली देते हुए वक्ताओं से कहा कि देश के स्वाधीनता आंदोलन से प्रारंभ बाक्पा का संगर सामाजिक राजनीति केवं विवस्था परिवर्तन के आंदोलन में दरजनों साथियों के सहादत के साथ सामाज में ब्याप्त कुर्टियों को समाप्त करने में एहम योगदान है अपना दिवस के अफसर पर हमारे यहां पूरे देश में आज बहुत हरसो उलास के साथ अस्थापना दिवस मना रहा है चुकि हम लोग हमेशा हमारी पाटी गरीब गुर्वा के आवाज को लेकर के सरक से लेकर संसत तक लड़ाई लड़ती रही है गरीबों का आवाज को योजना है वो कमनिष्ट पार्टी का बनाया हुआ है उस पर आज जो नेता सब आये हैं राज करने के लिए सब उसी योजना को भजा भजा करके सत्ता सीन हो रहे हैं अस्थापना का ये संतानवे भर्स पूरा हो गया अंठ्यानवेवा अस्थापना दिवस अम लोग आज पार्टी कारजाला है सही भवर मधवनी में मना रहा है आज पार्टी के सभी सदा से अपने घरों पर पार्टी के साखा अंचल कारजालेयों और जिला कारजालेयों को सजाकर पुरे देश में इस अस्थापना दिवस के अफसर पर पार्टी का जंदो तोलन करते हुए विभीन काजक्रम के माध्यम से यह अस्थापना दिवस मनाया जा रहा है भार्तिय कॉम्रिस पार्टी के संहर्ष का एक लंबा इतिहास है खबर मोतीहारी से है जहां रेल इंजन और कंटेनर ट्रक में भीसर टकर हो गई और टकर के बाद कंटेनर बुरी तरह से छतिग्रस्थ हो गया बता दे घटना के बाद कंटेनर का चालक मौके से फरार हो गया वहें इस दुर घटना के पीछे फाटक मैन की लापरवा ही बताई जा रही है खबर मुजफरपुर से है जहां गाई घाट सामाजिक मंच के बैनर तले अपनी विभीन मांगो को लेकर गाई घाट प्रखंड मुख्याले इसे धर्णा असल पर आनिशित कालीन आमरण अंशन पर बैठे इस दोरान मंच के कारकरताओं ने प्रखंड और अचल कार्याले में हो रहे मरश्टा चार को लेकर जमकर नारे बाजी भी की वहीं मंच के अध्यक्ष ने कहा कि मुख रूप से हमारी चार मांगे हैं जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं की जाएंगी तब तक धर्णा किया जाएगा प्यार करना परेगा पिछले बार भी हम लोगों ने भूख खर्टाल पर बैठा पिछले साल भी बैठा विकत 14 नवंबर को भी किशानों की मांग को लेके हम लोगों ने बैठा बट संगठन ने ये फैस्टाल लिया कि भूख खर्टाल बहुत हो गया अब आमरन अनसन करेंगे पर सासन को सोचने के लिए मजबूर करेंगे कि भ्रस्ता चार अंसला अधिकारी पर जो आरोप मुझे खबर मुझाफरपुर से है जहां भू माफिया डाग घर की करोडों की जमीन को बेचने की ताक में थे वहीं जानकारी के नुसार भू माफियाओं ने मोती पूर बाजार से डाग घर की जमीन की बोली भी लगा दी और बताया की करोडों रुपे में इसका सौधा तैह हो चुका था हलाकि प्रशासन की सक्रियता से भू माफिया के मनसूबे पर पानी फिरा पूरे मामले पर पूछे जाने पर SDO पश्यमी विर्जेस कुमार ने कहा कि प्रशासन की ततपरता से सरकारी जमीन की रजिस्ट्री बची है सब रजिस्टार ने इस्थानी सियो से इसकी रिपोर्ट मागी थी जिसमें यह पता चला कि करोडों की प्रपटी सरकारी है जी जी ये मामला संग्यान में आया है हमारे अंचल अधिकारी मोती पूर को जो सबर इस्टार साहब है आवर निबंदक में जब फर पूर हैं उनके द्वारा एक पत्र दिया गया कि मोती पूर नगरपाली का छेत में बड़ी मस्जिद के शामनी की जमीन है वो सायद उसका निबंधन करने के लिए इनके आया था तो उसकी जांच उन्होंने कराई तो अंचल अधिकारी के हमारे भी वारता हुई है उन्होंने बताया कि जांच के करम में वह जमीन भारत सरकार की निकली और उसके जो जमीन रुकते हैं छोटी से ब्रेक के लिए बने रही है प्राइम टीवी के साथ क्या आप घर बैठे कुछ खड़ीना चाहते हैं? क्या आप खोच रहे हैं विश्वस्नी इस्टोर? तो देर किस बात की? अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्भाव करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे है skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ 83 दिगजों से जानेंगे राजनीती दावपेज अब सर्शाहों से मिलेगी अंदर की जानकारी चांसर से लेकर विढ़ायक तक आईयस से लेकर आईपी अर्स तक सबसे होगी बार शक्सियात शनीवार और रवीवार शाम साथ बजे सिर्फ प्राइम टीवी पर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है रुकरते हैं खबरों के ओर खबर मुझाफरपूर से है जहां निगरानी विभाग की टीम ने कारवाई करते हुए बिजली विभाग के डाटा इंट्री ऑपरेटर को गिरफतार किया और टीम ने उगत कर्मी को 6,000 रुपे रिस्वत लेते रंगों हाथ पकड़ा वहीं बिजलेंस के डियास पे शिव कुमार साह ने बताया कि आरूपी के खिलाफ मनियारी के रियाजू दीन ने शिकायत दर्ज कराई थी और कहा था कि नया कनेक्शन देने के नाम पर 6,000 रुपे रिस्वत देने की मांग की जा रही है अब एधन दिया था कि हमको बेल्डिंग मसीन चलाने बठाने है तो उसको एक अथी कनेक्शन चाहिए था विजूत का ठीक है उसके लिए जो है एक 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 एक्स्विटीव असिस्टेन थे डाटा इंटी ऑप्रिक्टर थे विजूत आपकी प्रसाखा में मारकन में उनके द्वारा बोला गया कि आपका हम सब कुछ कर देंगे तो आप 6,000 रुपया दीजिए उसका सत्यापन हम लोग के द्वा मामले में बड़ी कारवाई करते हुए 40 ड्रम में रखे जावा महुआ और 5 भटी को नस्ट किया पता दे ठाना अध्यक्ष सरोज कुमार ने बताया कि गुप्त सूचना की आधार पर जंगल में जाकर बड़ी कारवाई की गई जहां 40 ड्रम में रखा जावा महुआ शराब को मौके पर नस्ट करते हुए 5 भटीयों का भी ध्वस्त किया गया वहीं पुलिस की भनक लगते ही कारोबारी घाने जंगल का फायदा उठा कर मौके से फरार हो गया उन्होंने कहा कि शराब माफियाओं को बख्षा नहीं जाएगा और यह कारवाई जारी रहेगी खबर पटना से है जहां परचा लीक होने के बाद B.S.S.C. की पहली पाली की परिक्षा रद कर दी गई जिसको लेकर बिहार कर्मचारी चायन आयोग ने परिक्षा को रद कर दोबारा एक्जाम कराया गौर तलब है कि B.S.C.C. CGL के 23 दिसंबर की पहली पाली के प्रश्णपत्र लीक होने की जानकारी सामने आयोग ने आर्थिक अपराद हिकाई से मामले की जाच करायी थी E.O.U. ने मामले की जाच करते हुए पेपर लीक के मास्टर माइंड को गिरफतार किया है सहरसा जिले के सिम्री बक्तियारपूर थाना अंतरगत तुर्की गाउं के बाड नमबर एक में सोमवार की देर शाम बदमाशों ने पुरानी रंजिस के चलते एक यूवक को गोली मार कर खायल कर दिया जिसे आनन फानन में जक्मी हालत में इलाज के लिए नुमंडल अस्पताल ले जाए गया जहां डॉक्टरों ने युवक की गंफीर हालत को देख्ट हुए बहतर इलाज के लिए सर्दर अस्पताल रिफर कर दिया वह पूलिस मामले की जाच में जुटी हुई है बिहार के मधुबनी में राज विद्याले रसोईया एक्ट संग ने विभिन मांगो को लेकर बी आर्सी भवन के गेट पर धर्ना प्रदर्सन जारी रखा इस दोरान हर लाखी के विभिन विद्यालों की रसोईयों ने सरकार की विरुध नारे बाजी की धर्ना का नेटूट कर रहे संके जिला सचिव नरेश कुमार प्रखंड अधक्ष इंदर कुमार और मिथिलेस भगत ने कहा कि सरकार हम लोगों के साथ सो तेला बेफार कर रही है इससे हम लोगों को भुखमरी जैसे नौबत आ गई है उन्होंने कहा कि इतने महंगाई भरे जमाने में सोलो सो रुपे से हम लोगों का गुजारा कैसे होगा उन्होंने कहा कि अगर हमारी मांग को पूरा नहीं किया गया तो हमारा प्रदर संजारी रहेगा उन्हों लेक il दूसरा काम कर नहीं सकते हैं और हमको सरकार दुवारा 16 रुपिया दिया जाता है इसमें हमारा बया भारन पोशन नहीं होता है जो उसको परीशा बार हाने के लिए हम भूरों को मिटिंग बंद नहीं होता है बिहार की खबरों में इतना ही देजुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रही है प्राइम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या आप घर बैठे कुछ खड़ी ना चाहते हैं? क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर? तो देर किस बात की? अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चके हैं हमारा देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे है skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ